स्टुडेंट्स वेलकम पैक तो माई यूट्यूब चैनल सो बच्ची असी टर्म टू दा जो कोश्चन पेपर है फिजिक्स दा 19 अक्तूबर नो बच्ची तो नो आया सी ओ पेपर असी डिसकस करन जा रहे हैं सो बच्ची असी दे वीच मल्टिबल च्वात्स कोशन और वनमाक्स दे जो कोशन डिसकस करांगे वच्चे 2, 3, 5 माक्स दे कोशन मैं इस वीडियो दे बीच दिसकस नहीं कार रहे अगर तुसी चानने हा कि मैं ओ कोशन भी डिसकस कर रहा था और एक्स्प्लेइन कर रहा था प्लीस कमेंट सेक्षन दे विच दे देना 2, 3 और 5 मार्च दे कोशन अपा नेक्स्ट वीडियो दे विच दिसकस कर लांगे इस वीडियो दे विच बचे सिर्फ 1 मार्च दे कोशन और M सी क्योशन देखो A body of mass M is taken to the bottom to the deep mind असी किसे particular mass M नो किया डूंगाई विच लेके जा रहा है मनलो अपा अपने कार दे विच खूब पाट रहा हैं खूब पाट दे पाट दे आपन नीचे नो जा रहा है कैंदे mass and the weight of the body will be mass दे weight दा की फर्क होएगा हुं त्यान न सोचो बचे असी खूब पाट दे पाट दे बिलकुल नीचे चले गए जड़ी साथी body दा mass हा ओ सेम रहेगा body दा mass जड़ा कदे भी change नहीं हुंदा चाहे तुसी अर्थ दे रहो अर्थ दे अंदर चले जाओ अर्थ दे उपर चले जाओ space चले जाओ mass कदे भी change नहीं हुंदा जड़ा weight दे इकुल हुंदा w is equals to mg w is equals to mg so एक gravity दे डिपेंड करता सानों बता है जिदना ही ऐसी तर्थ दे उपर जाने है gravity हो दो भी काट दीगा अगर तर्थ दे अंदर जाने है ता gravity हो भी काट दीगा यदा मतला center तक जान दे जान दे gravity zero हो जान दिया यदा मतला नीचे नों जान दे जान दे जड़ी weight दा जाएगा हुन G दी बच्चे value की हुन दिया, G is equals to gm over r square, G मतलब gravitation constant, capital M मतलब earth दा mass, r मतलब earth दा radius, हुन capital small g केथे केथे depend करदा, या दा mass, तर्ती दे mass दे उपर depend करदा, या तर्ती दे radius दे उपर size दे depend करदा, so depend upon its mass, तर्ती दे mass दे depend करदा, करदा या, depends on its size, size मतलब radius दे depend करदा, करदा या, depend upon mass of the planet, so planet दे नहीं depend, earth दे depend करदा, ठीक है, जो तर्ती दा mass होएगा, तर्ती दा थड़ा होएगा, so बच्चे तोड़ा answer जेडा या, B आजेगा, बोथ A and B, next time period of geostationary satellite is, geo मतलब तर्ती, stationary मतलब की, तर्ती दी एक एद्दा दी satellite, जो सारों देखन दे विच, stationary लग दिया, बट stationary होँदी निया, हुन मानलो, आथवा दी तर्ती या, एथे सड़ा satellite हा, आथवा ड़का आरा, थो न अपने कार देव परवावली satellite, हमेशा जड़िया, एक को जगाते दिखाई दिया, हुन जिदा जिदा अर्थ को मधी जा रही हा, मानलो थो डगार इत्थे को मक्या गया था, तर्ती satellite भी इत्थे को मक्या गया था, अधर मतलब साटलाइट भी मूव कर रही हा, सो अंसर आजेगा C option, निक्स्टा, इफ दा अर्थ, इफ दा रडिएस अफ अर्थ, वर तो भी श्रिंक बाई 1% बाई दा मास रिमेंस सेम, हुन बच्चे था नो जी दा फॉर्मूला पता, जी इकोस टू जी एम डिवाइड बाई आर स्कियर, हुन आर स्कियर की हो गया, उनाने किया श्रिंक कर गया, अगर रेडियस श्रिंक कर गया, डिक्रीज, श्रिंक था मतलब की है बच्चे, डिक्रीज कर गया, तो ग्रेविटेशन जी जी जडिया, एक्सरेशन डू टू ग्रेविटी की हो जोगी, increase हो जोगी उनने के acceleration due to gravity नो की हो जेगा increase हो जोगी would increase next for a stationary satellite 30 week stationary satellite which of the following statement is not correct not correct मतलब जडी सही नहीं या गलत statement जडी correct निया सी वो दिखनिया its height is fixed height can they fix रहन दिया time period of rotation is same as that of the earth so it's orbital plane is inclined at the same angle to the axis of rotation of the earth so c बचे थोड़ा correct answer है next दिखो sixth question the distance of the gravity geostationary satellite from the center of earth is nearest to so बचे शानू हलका जया solve करके दिखना पएगा पहला दिखो आ तर्तिया तर्तिदा radius बचे था उन्हों पता है कि 6400 km आ असी इत्थे किते सैटलाइट राख देती जोड़ी सैटलाइट हो किन्नी distance थे राख दिया 36000 थे ठीक है so 80 की किता so इस तरीके ना लिख देता हूं दोनों टर्म्स नों सी एड़ किता तर्ति तो दोन्नों दी दूरी किन्नी होगी दोनों टर्म्स नों एड़ किता साड़ी को आ गया 42400 किलो मीटर जान सो इस इत्थे डिस्टेंस पता करनी है so असी की किता है ना दी रेशो फाइंड आउट कर लग गया सो रेशो कितना इस तरी के ना निकाल लांगे so कटिंग करके बचिया दोना नों सॉल्व करके देख लो थोट आंसर आजेगा 6.625 so अंसर किन्ना आगया 626.625 so 6 ने नों कैरी देता था नियरल इकोस तो 7 7 आर जेड़ा या आंसर आएगा so देख लो बचिया सी ओप्शन 7 आर निक्स देख लो परसन सिटिंग इना आटिफिशल सैटलाइट आफ एर्थ हैव माल लो आटिफिशल इक सैटलाइट ना एक परसन ओपर बैठ गया तो उन्हों किदा ना फील होईगा बच्छे जड़ा इक आर्टिफिशल सैटलाइट होंदा इदा दे पॉइंट थे फिक्स किता जान्दा या जित्थे जड़ा की उन्हों वेटलेस्ने स्टेडी फील होई पार महसूस ना होई इदा मतलब परसन फील्स ओन सैटलाइट सो वेटलेस मतलब पार ही ना फील अच्छे जड़ा इदा मुण सफिसे इस वन पॉइंट शेवन पॉइंट पर सेकंड काल्कुलेट थे मास अना मून तो बच्छे एड़ एर्थ कोश्चे वी थो अनुट्व खरके देखना पाएगा तो एर्थ कोश्चन देखो बच्छे किता सौल्व करांगे जीज इकोस गेोस्ट दी वैल ओ कर नियाँ 1.67 इस इकोस तो केपिटल गीड़ एऄ 6.67 इन्टो टैनरेश to दी पावर मीनस 11 मौल्टिप्लाये बयां मसी पता करना अर दी वैलु कर नियाे 1.74 क्योंकि मून दी आवच्छे तो 10 raised to the power 6 दा whole square ठीक है जी सो आँ सारी term नो solve करो देदे न multiply कर दो आँ term में दे पैराच लिया हो so m दा answer m दा answer किनना आजेगा so 1.67 ऐसाच पे आया 1.74 नो 1.74 ना multiply करो साथ आजेगा 3.027 बचे 10 raised to the power 6 ते 2 बार सी 6 2 जा 12 ठीक है थी आगया 12 divided by 6.67 इंटू 10 raised to the power जड़ी ये minus 11 आओ दूसरी तरफ लिया है so सारी नो बचे solve करके देख लो थोड आएगा 0.7578 इंटू 10 raised to the power 23 so असी point shift किता 7.5 इनने नो carry देता 8 इंटू 10 raised to the power 22 kg so बचे option तुसी चेक कर सागा देया थो DC option आजेगी 7.58 इंटू 10 raised to the power 22 next find the velocity of escape at the moon given that its radius is 1.7 इंटू 10 raised to the power 6 meter and the value of G at the surface of surface is 1.63 so अगे बचे 9th कोश्य है escape velocity escape velocity दा formula की हुंदा है VE is equals to under root 2 GR so 2 G दी वैल्यू किन्या 9.8 और R दी वैल्यू किन्या बचे आसी moon दी sorry कट रहे है ठीक है moon दी निकार रहे है so moon दी gravity किन्या 1.63 1.63 और G दी वैल्यू 1.76 इंटू 10 raised to the power 6 so असारी नो बचे solve करो साथ आगया 5.543 इंटू 10 raised to the power 6 so इन्हों अंडरूट चो solve किता 2.35 multiply बचे 10 raised to the power 6 है याद रखो जदो भी अंडरूट दी अंदर असी पावर नो solve करना होवे ता इधी जड़ी पावर आ ओ इवन नमबर होवे जिद्धा कि 2,4,6,8 वगएरा होवे जिस 7,9 आता इथो पॉइंट शिफ्ट करो ते इन्हों इवन नमबर चे लिया हो अद्ध कर दो ते रखो धी पावर 6 है इधा हाफ कर दो ते रखो धी पावर 3 थो अंडरूट तो डार निकल गया आंसर आगया 2.35 अंसर चेक कर लो 2.35 बचे ए औप्षिन आजेगी थाद दी इन्ट ते रखो धी पावर 3 नेक्स ता आए असी टाइम पिरेड दा फॉर्मूला बचे लगावांगे टाइम पिरेड के दे एकलों था टू पाई यार डिवाइड़ बाई वी हुन तेया अन्दो बचे सानू रेडियस और विलास्टी हुन सानू विलास्टी नी थे किते वी गिवन जदो तक विलास्टी नी पता होएगी ताइम पिरेड असी solve नी कर सकते सब तो पहला थो अनू पता करना पहना और्बिटल विलास्टी और्बिटल विलास्टी के दे एकलों दिया जी एम डिवाइड़ बाई आर ठीक है असी जी एम दी जगत ही बचे यो यूज करन लग गया क्योंकि सानू मास नी पता तो एदी जगत यसी लगान लग गया जी आर रेडियस ओफ आर डिवाइड़ बाई आर तो अवाला फॉर्मूला यूज करांगे जी दी वैल्यू किनी या 9.8 यूज एदी वैल्यू 6.4 इंटो 10 रेज टुदी पाव़ 6 और रेडियस बचे सानू पताया की किन्ना हुंदाया 9800 9800 पचे कितों आया 30 रेडियस प्लस डिस्टेंस 30 रेडियस किनना आया 400 और डिस्टेंस होना ने सानू गिवना 3400 सो 3400 दोना नू एड किता साथा आजेगा 9800 98.6 ये नू मीटर से विच कनवर्ट कारता सो अंडर उड़ दे अंदरा सारा इस सारे नू सॉल्व करकी देखलो बचे तो आटा आंसर किनना आएगा सो वी नॉट दा आंसर आजेगा 6.4 इंटो 10 रेज टू दी पावर 3 सो असी लिख सकने है 6400 किलो मेटर पर सेकंड हुन साथे को विलोस्टी है गिया सो विलोस्टी आता बचे आसी टाइम पिरियेड लगा सा कदिया 2 पाई या डिवाइड़ बाई वी सो 2 इंटो 3.14 रेडियस बचे रेडियस किदा निकाले आसी 6400 अर्थ दा 3400 सा नू गिवन दोना नू आड कीता ता साथा किनना आगया 98 सो 9.8 इंटो 10 रेडियस टू दी पावर 6 मीटर दी विच किलो मीटर नू मीटर चकन वर्ट का देता नीचिया 6.4 इंटो 10 रेडियस टू दी पावर 3 सो इस सारी नू solve किता बचे साथा जड़ा आंसर आजेगा 9616 सेकंड ठीक है सो देखलो बचे था आड़ा सी जड़ा नियरली को स्ट आंसर हा सो असी सी जड़ा या टिक करदांगे ठीक है जी नेक्स राव वट इस फॉर्मूला ओफ उनिवर्सल कॉंस्टेंट युनिवर्सल कॉंस्टेंट बचे थी इकल होंदा जी M1 M2 divided by R2 उनिवर्सल कॉंस्टेंट इस फॉर्मूला लिखन नू किया सो आगे F R2 divided by M1 M2 ठीक है जी नेक्स टाव वट इस इंटेंस्टी उफ ग्रेविटेशन फिल्ड उफ द अर्थ इस मैक्सिमम किते जाके मैक्सिमम होंदा पोलते जाके एक्वेटर से मिनिमम पोलते मैक्सिमम वट इस दे कापिलर्स लॉफ एरिया लॉफ एरिया बच्छे किया अलाइन दाट कॉनेक्ट अप प्लानेट तो सन स्वेप्ट आउट इकुल एरिया निन इकुल इंटर्वल अफ टाइम ठीक है जी इस स्वेट इक लाइन लिखनेया या तो इसी फॉर्मूला भी लिख सकतेया नेक्स दिखो वट इस वेट ओफ दे बॉड़ी अफ दे सेंटर आफ आफ एर्थ बच्छे वेट की इसी डवली इसी दवली इसी एमजी डवली इसी एमजी सानु पता ग्रेविटी जेडिया जीरो हो जान दिया सेंटर चे जाके सो वेट तो अटकी हो जूगा जीरो निक्स दिखो अन आटिफिशल सेटलाइट इस गोइंग राउंद अर्थ च्छोस तो दे सर्फेस वाइस वाउस्टी अर्बितल जीरोस्टी वी नौट इस इकोस टो जी यार गी वाल्यू तर्थी वाल्यू के निया सानु दोनों वाल्यू इस गीवन आ 9.8 आर्थी वाल्यू भी गीवन आ 6.4 इंटो 10 रहेश तो दी पावर 6 सो इनू सॉल्व करके देखो बचे सारे इन सॉल्व करके देखो तो दर्थी वाल्यू इस वीडियो दे विच मैं नहीं शियर कर रही क्योंकि लॉप तुसी इन नू अनू अपनी बुक्स दे विच जड़ाया सॉल्व कार लिया हुएगा बट फिर वी अगर था उनू इदर एक्स्प्लेनेशन चाही दिया थे अंसर्स चाही दिया था तुसी कमेंट सेक्षन दे विच लिख देना सो नेक्स्ट वीडियो था डेली बन के आजेगी ठीक है जी अगर वीडियो अच्छी लगी हो वे ता बचे प्लीज लाइक कर दो शेर कर दो जे चैनल ते फॉर्स टाइम आयो तो सस्क्राइब करना ना पुल लिए थेंक्यू सो मच